हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त कपिल। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस तरीके से अगर आप अपनी Google Ads campaign को लगाते हैं अपनी YouTube video के लिए तो कैसे आप कम पैसों में ज़्यादा व्यूज़ ले सकते हैं, ठीक है। तो पूरी मैं आपको यहाँ पर स्ट्रेटेजी बताने वाला हूँ कैसे आपको अपनी कैंपेन को सेट करना है, ठीक है, कैसे वहाँ पर सभी ऑप्शंस को चूज करना है और और कौन सी अपने आपको Google Ads अकाउंट में सेटिंग्स करनी है। तो यहाँ पर सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूँ और इस वीडियो को देखने के बाद आप अपनी एड को अच्छे तरीके से रन कर पाएंगे, ये मैं आपको यहाँ पर कह सकता हूँ, क्योंकि मैं आपको सारी चीज़ें डिटेल में बताने वाला हूं। तो चलिए अभी ज्यादा टाइम ना लेते हुए कंप्यूटर की स्क्रीन पर चलते हैं और टू the point बात करते हैं कि कैसे आपको अपनी कैंपेन को सेट करना है। वो चाहे आपकी गेमिंग की वीडियो हो, चाहे आपकी ब्लॉग्स की वीडियो हो, म्यूजिक की वीडियो हो, कोई भी वीडियो हो, तो आपके लिए ये वाली कैंपेन यूजफुल होने वाली है। तो चलिए अभी वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं उस कैंपेन के बारे में। तो देखिए अभी हम यहाँ पर मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पर पहुंच चुके हैं। तो यहाँ पर मैं आपको सारा बताने वाला हूँ कैंपेन का सेटअप, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपको एक चीज आपने और सुनी होगी कि अगर आप अपनी YouTube की वीडियो पर एड्स लगाते हैं Google Ads के थ्रू, ठीक है, आप कोई भी कैंपेन रन करते हैं तो यहाँ पर आपको Google Ads की ओर से ट्वेंटी थाउजेंड फ्री मिलता है, मतलब कि ट्वेंटी थाउजेंड का फ्री क्रेडिट मिलता है, ठीक है। तो वो कैसे आपको लेना है, ठीक है, कैसे आपको अपने, अगर देखिए आप एक आपने कोई भी आपका Google Ads अकाउंट अभी नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इस वीडियो की स्टार्टिंग को वॉच करना है, ठीक है। इसका मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ये मैंने वन मंथ पहले अपलोड की थी। तो इसमें जो अभी कैंपेन में कुछ चीजें अभी बदल चुकी हैं, ठीक है, वो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ, सारी चीजें जो चेंजेस हुए हैं। लेकिन अगर आपका Google Ads का अकाउंट नहीं है, कैसे उसको क्रिएट करना है और उसके बाद कैसे उस ट्वेंटी थाउजेंड के फ्री क्रेडिट को लेना है, वो मैं आपको यहां पर अभी इस वीडियो में मैंने बताया हुआ है, ठीक है। तो इसको आप पहले वॉच कर सकते हैं जाकर, then आप इस वीडियो में जो आपकी सारी कैंपेन है उसको देख सकते हैं। नहीं तो पहले इस कैंपेन को देखिए, then आप उसके साथ पहले अपने अकाउंट को बनाइए, फिर दोबारा जब आप इस वीडियो को देखेंगे तो साथ में आप कैंपेन लगा सकते हैं, आपको नॉलेज होगी, ठीक है। और यहाँ पर जो ट्वेंटी थाउजेंड के फ्री क्रेडिट वाली चीज है वो सही है बिल्कुल, क्योंकि देखिए यहाँ पर मैंने अपने एक अकाउंट से यहाँ पर इसको यूज किया था, तो देखिए यहाँ पर मैंने इतने पैसे यहाँ पर इसके यूटिलाइज किए थे Google Ads में, ठीक है, sixteen thousand one hundred ninety two अभी तक किए हैं, तो इतने ही मुझे Google Ads की ओर से वापस मिल जाएंगे। ऐसा भी नहीं होगा कि अगर आप ट्वेंटी थाउजेंड इसमें लगाएंगे तो ट्वेंटी थाउजेंड ही मिलेगा, उससे कम के नहीं मिलेंगे। अगर आपने पांच हजार भी लगाया तो पांच हजार आपको Google Ads वापस दे देगा, आप उससे अपनी कोई और एड्स को रन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इसका स्टार्टिंग का फंडा है। तो चलिए अब जल्दी से बात करते हैं कि आपको कैसे कैंपेन को रन करना है अपनी वीडियो के लिए। तो देखिए ऐसे आपके पास Google Ads का जो आपके इंटरफेस आ जाएगा, then आपको यहाँ पर न्यू कैंपेन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। अभी मैं बताने वाला हूँ यूट्यूब वीडियो की एड को, ठीक है। तो यहाँ पर उसके बाद आपको create a campaign without goals guidance, then आपको यहाँ पर वीडियो पर क्लिक करना है। उसके बाद हमें चाहिए यहाँ पर व्यूज, हम व्यूज के लिए कर रहे हैं, ठीक है। तो इसमें व्यूज में क्या होता है कि आपका जो आपका पर व्यू की कॉस्ट होती है, मतलब कि कॉस्ट पर व्यू, आपके एक व्यू का ट्वेंटी पैसा, टेन पैसा या फिर फिफ्टीन पैसा ऐसा कट होगा। और यहाँ पर अगर आप एफिशिएंट रीच में जाते हैं, इसमें आपको इस तरीके से चला जाता है कि आपके कितने इंप्रेशन पर थाउजेंड इंप्रेशन के आपके पैसे कट होंगे। तो हमें व्यूज चाहिए, हमें इस पर रखना है, ठीक है।
Then उसके बाद हमें कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो then उसके बाद हमें अपनी कैंपेन का नेम दे देना है, ठीक है। जैसे अगर मान लीजिए मैं चाहता हूं कि मुझे अपनी google ads की वीडियो की ही ऐड लगानी है, ठीक है, तो मैंने यहाँ पर google ads वैसे ही लिख दिया। उसके बाद बिड स्ट्रेटजी सी पी वी पहले से सिलेक्टेड है, इसको कुछ नहीं करना है। कैंपेन टोटल मैं आपको अपनी स्ट्रेटजी बताता हूँ, आपके यहाँ पर डेली पर रख लेना है, ठीक है। और आप जितने पैसों की ऐड चलाना चाहते हैं अभी इस वीडियो पर आपको सिर्फ उतने ही ऐड करने हैं, ठीक है। मैंने पहली वीडियो में बताया हुआ है पैसे कैसे ऐड होंगे, ठीक है, उसको आप वॉच कर लेना बाद में। तो वहां पर देखिए आपके थाउजेंड रुपीज की मान लीजिए हमने ऐड चलानी है, ठीक है, तो आपने इसको डेली पर करके थाउजेंड सेलेक्ट कर लेना है। इसका मतलब क्या होता है, यहाँ पर दोनों का डेली एंड कैंपेन टोटल का कैंपेन टोटल होता है कि थाउजेंड आपकी ऐड चलेगी, वो एक दिन, चार दिन, पांच दिन, छह दिन आप सेट कर सकते हैं, ठीक है। डेली में क्या होता है कि आपने लगा दिया, डेली आपका थाउजेंड स्पेंड होना ही चाहिए। इससे क्या होगा, आपकी ऐड जल्दी रन होगी, आपका एक दिन में ही थाउजेंड कंप्लीट हो जाएगा। और अगर आपने इसको यहाँ पर क्या किया था, इसको कैंपेन टोटल में लगा के कर देते और एक दिन का दो सौ बजट बनता तो दो सौ के बाद वो ऐड नहीं रन अच्छे तरीके से करती है, ठीक है। तो डेली पर रखकर थाउजेंड कीजिए, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब तक ये ऐड चल रही है किसी और वीडियो की ऐड साथ में मत चला देना और साथ में ही आप अपने और पैसे मत ऐड कर देना, नहीं तो वो भी चले जाएंगे। अगर पहली वीडियो थाउजेंड की ऐड चला रहे हैं तो थाउजेंड ही सिर्फ ऐड कीजिए, पहले इसको रन कीजिए, then उसके बाद नेक्स्ट वीडियो कीजिए, ठीक है। ये मेरी स्ट्रेटजी है जो मैं आपको भी बता रहा हूं, तो जिससे आपको अच्छा रिजल्ट आएगा। Then मैंने लोकेशन सेलेक्ट की हुई है। तो then देखिए यहाँ पर आता है नेटवर्क्स का, यहाँ पर Google partners, video partners on the Google display network. तो यहाँ पर देखिए वीडियो पार्टनर, यहाँ पर क्या होगा, आपकी वीडियो की रीच यहाँ पर कोई और साइट्स पर, ऐप्स पर जो कि google ads के पार्टनर है, ठीक है, मतलब google ads से जिन्होंने मोनेटाइज किए हुए हैं चैनल अपने गूगल एडसेंस से, वहां पर शो करेंगे। हमें नहीं शो करनी है, हमें सिर्फ यूट्यूब पर चाहिए, आपको सिर्फ और सिर्फ यूट्यूब रखना है यहाँ पर, ठीक है। लैंग्वेज आप सिलेक्ट कर सकते हैं, इंग्लिश, हिंदी या फिर जो भी आपकी लैंग्वेज जिस वीडियो में है उसे आप चूज कर सकते हैं। रिलेटेड वीडियो क्या होती है, यहाँ पर अपनी रिलेटेड वीडियो कोई भी दो डाल दीजिए जो आप चाहते हैं कि आपकी वीडियो के साथ में वो भी प्रमोट हो, ठीक है। तो चलिए एक हमने ये वीडियो को डाल दिया एंड सेकंड हम डाल देते हैं इस वीडियो को, ठीक है। तो इन दोनों वीडियो को हमने क्या किया, यहाँ पर डाल दिया रिलेटेड वीडियोस में। तो यहाँ पर ऐसे आपकी ऐड चलेगी और उसके नीचे ये रिलेटेड वीडियोस में शो कर जाएंगे, ठीक है। ये हमने डाल दिया। Then उसके बाद इसको मल्टी फॉर्मेट एड्स, ठीक है, ये न्यू ऑप्शन है, तो इसको भी आपको नहीं चूज करना है, क्योंकि इससे क्या होगा कि आपकी ऐड यहाँ पर आपकी जो वीडियो ऐड है ये स्किपेबल पे भी शो करवाने लगेगा, इन फीड पे भी, शॉर्ट्स ऐड पे भी, जिससे आपको ज़्यादा जल्दी व्यूज मिल पाए, ठीक है। लेकिन हमें ये नहीं चाहिए मल्टी फॉर्मेट एड्स, आपको इसको नहीं करना है। एडिशनल सेटिंग में जाकर, डिवाइसेस में जाकर, then आपको यहाँ पर टीवी स्क्रीन, टैबलेट्स एंड यहाँ पर आपको अगर रखना चाहें कंप्यूटर को रख सकते हैं, नहीं तो इसे भी आप उड़ा सकते हैं। चलिए हम रख लेते हैं यहाँ पर इसको, ठीक है। Then उसके बाद देखिए आपको एड ग्रुप का नेम देना है। चलिए हम यहाँ पर भी google ads ही ऐसे ही दे देते हैं नेम, ठीक है। तो यहाँ पर ये तो सिर्फ आपको फाइंड आउट करने के लिए आपने क्या नेम दिए हुए हैं। Then उसके बाद डेमोग्राफिक्स, यहाँ पर आप अपने डेमोग्राफिक्स को चूज कर सकते हैं कि आपकी वीडियो किस एज वालों के लिए है, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं रिकमेंड करूँ, अच्छा रिजल्ट चाहते हैं तो अगर आपकी एजुकेशन की वीडियो है तो आप नीचे वाले तीनों को उड़ा सकते हैं, नहीं तो अगर आपका कोई सॉन्ग है या फिर कोई फैक्ट है तो सभी को रहने दीजिए, इसको आपको बिल्कुल नहीं छेड़ना है, ठीक है। और ऑडियंस सेगमेंट आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपकी एजुकेशन की वीडियो है, यहाँ पर देखिए एजुकेशन आ जाएगा, ऑनलाइन कोर्सेज की है, एम्प्लॉयमेंट की है, मैं इसकी एड लगाता हूँ, ठीक है, मेरे सेकंड चैनल के लिए, तो इसलिए मैंने यहाँ पर ये शो कर रही है। आपकी अगर टेक्नोलॉजी की वीडियो है, बैंकिंग एंड फाइनेंस की है, तो अगर आपका जो भी ऑडियंस सेगमेंट है आप यहाँ से ब्राउज पर क्लिक करके यहाँ पर अपने इंटरेस्ट एंड हैबिट्स, यहाँ पर इन सभी में अपने ऑडियंस सेगमेंट को फाइंड कर सकते हैं और इसे ही चूज करना है। सिर्फ कीवर्ड्स नहीं लगाने हैं, टॉपिक्स नहीं लगाने हैं, प्लेसमेंट्स नहीं लगानी है, ठीक है।
प्लेसमेंट क्या होती है, सिंपली किसी के चैनल पर आप अपनी वीडियो को प्लेस कर दें, ठीक है। तो उसका क्या मतलब है, मतलब कि अगर किसी का यूट्यूब चैनल यहाँ पर आपने उसको फिल किया, ठीक है, तो इसमें क्या होगा, अगर आपने उसका चैनल यहाँ पर पेस्ट कर दिया तो आपकी जो यूट्यूब वीडियो की एड आप लगा रहे हैं वो सिर्फ उसकी जब वीडियो शो होगी, जो उसकी वीडियो के लिए सर्च करेगा वहीं पर आपकी एड सिर्फ शो होगी, सिर्फ उस चैनल के लिए, ठीक है। इससे क्या होगा, रीच कम होती है, वैसे आपकी सभी को दिखेगी, तो आपको प्लेसमेंट नहीं लगानी है, ठीक है। अगर आप इसके बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो जो मैंने आपको पहले वीडियो बनाई है उसको आप देखेंगे तो उसमें मैंने ज़्यादा चीज़ें क्लियर की हैं और इनके बारे में, लेकिन अभी यहाँ पर वही दिखा रहा हूँ कि जो आप करो तो आपको अच्छा रिजल्ट आ पाए, ठीक है। इसमें ज़्यादा डिटेल नहीं ले रहा हूं मैं, ठीक है। तो then आपको आपकी जो YouTube video है जिस पर आप ऐड लगाना चाहते हैं उसको आपने उठाया, शेयर कॉपी किया उसका लिंक, ठीक है। Then आपको उसे यहाँ पर पेस्ट कर देना है। तो चलिए इसे हमने पेस्ट कर दिया। Then हमें चाहिए इन फीड वीडियो एड, हमें स्किपेबल एड नहीं चाहिए। हेडलाइन में अब आपको ध्यान रखना है कि आपको किसी भी ब्रांड का डायरेक्टली नेम नहीं यूज करना है। जैसे अमेजॉन लिखना है तो उसमें एंड में डबल एन डाल दीजिए। अब गूगल लिखना है, गूगल भी तो एक ट्रेडमार्क है, मतलब इस पर भी कॉपीराइट है इस वर्ड पर, तो आपको तीन, हम यहाँ पर क्या डाल सकते हैं, तीन ओ डाल दिए, ठीक है, गूगल एंड एड्स, इस तरीके से आपने लिख दिया, ठीक है। google ads हमने यहाँ पर लिख दिया, then tutorial. तो ऐसे आपके क्या होगा, आपकी एड रन कर जाएगी, वहां पर ट्रेडमार्क का एरर नहीं आएगा, ठीक है। Then उसके बाद डिस्क्रिप्शन में इसका डाल सकते हैं आप how to get more views on YouTube. अब YouTube भी आप ऐसे नहीं लिख सकते हैं, ठीक है, इसको भी आपको YouTube लिख दिया ऐसे, ठीक है आपने, मतलब कि आपको जो भी किसी कंपनी का नेम है या फिर कोई ट्रेडमार्क है, इस पर कॉपीराइट हो सकता है, उस वर्ड को आपको कुछ ऐड करके साथ में लिख देना है, ठीक है। ये चीज़ आपने डाल दी। उसके बाद आपको देखिए अब यहाँ पर आपका क्या है, आपको बिड चूज करनी है, मतलब कि आप एक व्यू के कितने पैसे देना चाहते हैं जिसके आपको एक व्यू के इतने पैसे कट होंगे, ठीक है। अभी के लिए आपको सजेस्ट कर रहे हैं पॉइंट फिफ्टी फाइव, तो आपको इसे ही डाल देना है। अब आप कहेंगे ये तो बहुत ज़्यादा होंगे, कैसे कम करने हैं अभी बताता हूँ आपको, ठीक है। यहाँ पर देखिए सारी सेटिंग्स सब आपने कर ली, ठीक है। कुछ और सेटिंग्स बाकी है वो भी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आपको फिर क्रिएट अ कैंपेन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। देखिए यहाँ पर अब आपकी जो कैंपेन है वो बन चुकी है। तो अब आपका नेक्स्ट वर्क क्या है, ठीक है, यहाँ पर होम पर जाइए, कैंपेन पर जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर सिंपली कैंपेन पर जाने के बाद कैंपेन को आपको कर देना है पॉज, ठीक है। तो ये पॉज क्यों किया कि आपकी एड जो है वो पॉइंट फिफ्टी फाइव पर ही चलनी स्टार्ट ना हो जाए और आपके ज़्यादा पैसे कटना हो जाए। अब जैसे आप यहाँ पर देखिए फिर से होम पर जाते हैं एंड उसके बाद देखिए जैसे आप कैंपेन पर जाएंगे, कैंपेन पर जैसे आप क्लिक करते हैं उसके बाद एड्स एंड एसेट्स का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर देखिए अभी अंडर रिव्यू कैंपेन पॉज्ड, तो यहाँ पर देखना है जब आपकी यहाँ पर कैंपेन सिर्फ पॉज लिखकर आ रहा है, अंडर रिव्यू नहीं आ रहा है, मतलब कि आपकी जो एड है वो अप्रूव हो चुकी है। Then आपको फिर क्या करना है, एड ग्रुप्स में जाकर यहाँ पर अपने फिर सी पी वी के साथ आपको खेलना है, मतलब कि आपको यहाँ पर स्टार्ट कर देना है इसको, चलिए फिफ्टीन पैसे से कर देना है, सेव कर दिया। फिर आपको चेक करना है कुछ टाइम के बाद कि आपको कैसे इंप्रेशन आ रहे हैं, कैसे व्यूज आ रहे हैं, ठीक है। फिर अगर नहीं आ रहे हैं बिल्कुल तो ट्वेंटी पे ले जाइए, फिर भी नहीं आ रहे हैं ट्वेंटी फाइव पे ले जाइए, फिर भी नहीं आ रहे हैं थर्टी पे ले जाइए, थर्टी फाइव तक ले जाइए, ठीक है। जब आपके व्यूज आने स्टार्ट हो जाएं और आपको ऐसा लगे कि बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं, ठीक है, तो आपको क्या करना है, उसे फिर डाउन लेकर आना स्टार्ट कर देना है, मतलब कि बिड स्ट्रेटजी खेलनी पड़ेगी आपको, ठीक है। इस पर भी डिटेल वीडियो बनाई हुई है, उसका भी वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, बिड स्ट्रेटजी लिखा हुआ है, उसको आप वॉच कर लेना, ठीक है। तो इस तरीके से आपके कम पैसे यहाँ पर लगेंगे, ठीक है।
तो ये बिड स्ट्रेटजी है। तो थोड़ी सी तो मेहनत आपको करनी पड़ेगी ये चीज़ों को सीखने के लिए। वीडियोस मैंने बनाई हुई हैं, उनको वॉच करके सीख लीजिए, अच्छी व्यूज़ आप ले पाएंगे, ठीक है। तो अगर आप स्टार्टअप कर रहे हैं, ठीक है, तो आप तेईस या पच्चीस या तीस पैसा तक आपको ऐड चलानी है, इकतीस, बत्तीस हद हो गई, ठीक है, उससे ज़्यादा नहीं आपको करनी है, ठीक है। इतने तक आप अपनी ऐड चला सकते हैं। धीरे धीरे जैसे आपको पता चलेगा तो आप अपने इसको सी पी वी को कम भी ले आएंगे। अगर आप कहेंगे पहले दिन आप नौ पैसे पे ऐड चला लें, नाइन पैसे पे मतलब, ठीक है, तो ऐसा नहीं पॉसिबल हो सकता है, या फर्स्ट डे ऐसा कर लो, आपको थोड़े एक्सपीरियंसेस होंगे तो तब आप यहाँ पर सीख पाएंगे चीज़ों को। तो ये आपने इस तरीके से करना है। और जो और सेटिंग्स रहेगी वो आपको क्या करना है, यहाँ पर जाना है टूल्स एंड सेटिंग्स पर, ठीक है। Then आपको यहाँ पर कंटेंट सूटेबिलिटी पर चले जाना है। तो देखिए जैसे आप कंटेंट सूटेबिलिटी पर चले जाते हैं उसके बाद आपको यहाँ पर एक सेटिंग करनी है, एक्सपेंडेड इन्वेंट्री पर टिक कर देना है। एंड यहाँ पर देखिए एक्सक्लूडेड पार्टनर्स में जाकर यहाँ पर आप इन दोनों को टिक करना है, बाकी सभी को अनटिक रहने देना है। Then आपको यहाँ पर इसको सेव कर देना है। तो देखिए इस तरीके से अगर आपकी यूट्यूब की कोई भी वीडियो है, ठीक है, तो आपको सिर्फ ऑडियंस सेगमेंट को सिलेक्ट करना है जैसे मैंने बताया, बाकी आपको कीवर्ड्स वगैरह कुछ नहीं डालने हैं क्योंकि उससे रीच लिमिटेड हो जाती है, ठीक है। तो आपको सिंपली ऐसे सारी कैंपेन को रन करना है, ये सारी सेटिंग करनी है और ऐसे बिड स्ट्रेटजी को खेलना है। तो अगर आप ये चीज़ें करना सीख गए तो आप अच्छे व्यूज़ ले पाएंगे, इन चीज़ों को यूज़ कर पाएंगे, ठीक है, तो आपके लिए चीज़ें हेल्पफुल रहेंगी। तो जैसे आप फिर डैशबोर्ड पर जाएंगे ऑफर व्यू पर, यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपको सारे आपके impression and views and C P V average जो भी आपकी कॉस्ट है वो शो कर जाएगी। एंड जब तक आपकी यहाँ पर एड अप्रूव नहीं होती है, यहाँ पर पॉलिसी रिव्यू दिखा रहा है, यहाँ पर वन टू डेज दिखाता है, लेकिन ये फोर टू फाइव आवर्स में हो जाता है इसका एलिजिबल अगर आपने सब कुछ ठीक किया हो, ठीक है। Then आपके व्यूज आने फिर उसके बाद स्टार्ट होते हैं। तो ऐसे आपको अपनी सारी चीजों को करना है, ठीक है। तो जैसे मैंने आपको दिखाया कि मैंने वहां पर सिक्सटीन थाउजेंड की एड्स रन कर दी है, ठीक है। तो वहां पर आप भी अगर ऐसे रन करेंगे ट्वेंटी थाउजेंड का वो फ्री क्रेडिट लेकर उस वीडियो को देखकर, तो वो भी आपके लिए चीजें हेल्पफुल रहेंगी। तो यहाँ पर ये प्रमोशनल वीडियो कोई नहीं है, सिर्फ आपको google ads ही ट्वेंटी थाउजेंड का फ्री क्रेडिट दे रहा है, मैंने इसलिए आपको ये चीज बता दी है साथ में। दोस्तों ये थी पूरी यहाँ पर google ads campaign का ओवरव्यू। और अगर आपको चीज अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, तभी आपको आने वाले टाइम में भी ऐसी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल पाएंगे। और क्या कीजिए, आप यहाँ पर अपनी फाइव हंड्रेड से अगर स्टार्ट करना चाहते हैं google ads को, स्टार्ट कीजिए लगाना, कमेंट कीजिए, आपकी जो भी क्वेरी आती है मैं उसको सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा, लेकिन आप कमेंट्स यहाँ पर आपको करने हैं, ठीक है। कमेंट कर सकते हैं और आप यहाँ पर सुपर thanks साथ में कर सकते हैं, जिससे क्या होगा कि आपका कमेंट हाईलाइटेड भी हो जाएगा, तो उससे भी मैं फिर आपकी हेल्प करना ही स्टार्ट कर दूंगा। अगर आपका कमेंट हाईलाइट होना चाहिए तो मैं आपकी हेल्प आउट साथ में करूंगा, जैसे जैसे आप अपनी एड को लगा सकते हैं, ठीक है। दोस्तों इस तरीके से आपको सारी चीजों को करना है। तो होप सो मैं आपको सारी चीजें समझा पाया हूं। तो जल्दी मिलेंगे ऐसी और भी वीडियोस के साथ। तो google ads की देखिए अपडेट्स भी आती रहती हैं और साथ में मैं एवरी मंथ कोशिश करूंगा कि न्यू वीडियो हर बार लाऊं एवरी मंथ की google ads में जो भी चेंजेस हो रहे हैं, कैसे कैंपेन को रन करना है। तो चैनल के साथ जुड़ जाइए अगर आप google ads को सीखना चाहते हैं एंड यूट्यूब की टिप्स एंड ट्रिक्स को लेना चाहते हैं। दोस्तों चलिए अब जल्दी मिलेंगे ऐसी और भी अच्छी अच्छी वीडियोस के साथ। तो तब तक के लिए आप सभी को गुड बाय।